माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra modi ने देश के गरीब परिवारों को सशक्त करने के उद्देश्य से प्रारंभ की प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण।
जब गरीब के सिर पर पक्की छत होती है तो वो अपना पूरा ध्यान बच्चों की पढ़ाई और दूसरे कामों में लगा पाता है। जब गरीब को घर मिलता है तो उसके जीवन में एक स्थिरता आती है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत गरीब को अपना पक्का घर देने का ये अभियान सिर्फ एक सरकारी योजना मात्र नहीं है, ये गांव को, गरीब को विश्वास देने की प्रतिबद्धता है।
प्रधानमंत्री जी की प्रतिबद्धता को मूर्त रूप देने के लिए मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में Madhya Pradesh में अब तक 29 लाख से अधिक लाभार्थियों को इस योजना से स्वयं का पक्का घर उपलब्ध कराया गया है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण से रोजगार के अवसर सृजित हो रहे हैं। प्रदेश में 9,000 महिलाओं सहित कुल 51,000 से अधिक प्रशिक्षित राजमिस्त्री कार्य कर रहे हैं। वर्तमान में 7,390 राजमिस्त्रियों को प्रशिक्षित किया जा रहा है।
इंजीनियर के थ्रू जो ट्रेनिंग मिल रही है हमें, वो उसमें हमें काफ़ी कुछ बारीक से बारीक सिखाया गया है और इससे हमें काफ़ी कुछ फ़ायदा भी हुआ है।
प्रदेश के 9 जिलों में आवास निर्माण में लगने वाली फ्लाई ऐश ईंटों का निर्माण 37 स्व सहायता समूहों के 324 सदस्यों द्वारा किया जा रहा है। Madhya Pradesh में योजना के लाभार्थियों को पक्के घर हेतु निर्माण सामग्री एवं मानव संसाधन की सुलभता उपलब्ध कराने के लिए आवास सामग्री ऐप बनाया गया है। इस ऐप के माध्यम से लाभार्थी निर्माण सामग्री कम दरों पर आसानी से प्राप्त कर पा रहे हैं।
पक्के मकान में रहे तो हम सुकून से सो रहे हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है।
तो modi जी का और मुख्यमंत्री जी का बहुत बहुत आभार। खुद की छत मिली, खुद के लिए घर मिला, परिवार के लिए बहुत अच्छा।
अब योजना के लाभार्थियों के स्वास्थ्य में सुधार के साथ साथ उन्हें स्वच्छ वातावरण वाला स्वयं का पक्का घर तो मिल ही रहा है, उनके जीवन स्तर में भी सुधार हो रहा है।
ये विश्वास दिलाता हूं, Madhya Pradesh में कोई गरीब झोपड़िया में नहीं रहेगा, पक्के मकानों में रहेगा। ये गरीबों की जिंदगी बदलने का अभियान है।
सुख, स्वच्छता, सुरक्षा, समृद्धि और सम्मान दे रही प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण Madhya Pradesh के लाखों गरीब परिवारों को सशक्त कर रही है।